Hello friends, welcome to Mamta Mishra and cooking. हम जब शादियां अटेंड करते हैं ना, तो वहाँ स्वीट्स में मूंग दाल का हलवा रहता है जो बहुत ही स्वादिष्ट लगता है और हम सोचते हैं कि हलवाई कैसे बनाते हैं। तो चलिए आज बिल्कुल हलवाई जैसा मूंग दाल का हलवा बनाएं और वो भी बिना मूंग दाल को भिगोए हुए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। मूंग दाल का हलवा बनाने के लिए हमने एक कप मूंग दाल लिया है और इसको अच्छी तरह से धो देंगे। सिर्फ धोना है, हमें भिंगाना नहीं है। भिंगाने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम रहता है कि कितने देर तक भिंगाना है, गर्म पानी से भिंगाना है कि ठंडे पानी से भिंगाना है, बहुत कुछ रहता है। तो हमें वो सब नहीं करना है, वो झंझट ही नहीं पालना है। सिर्फ मूंग दाल को अच्छी तरह से धो लेना है। दो तीन पानी आप अच्छी तरह से धो लीजिएगा, जिससे जितनी भी इम्प्योरिटीज़ रहेंगी ना मूंग दाल में, वो सारी निकल जाएंगी। ये देखिए हमारा मूंग दाल अब अच्छी तरह से धुल गया है। मैंने दो तीन पानी धो दिया है। अब इस मूंग दाल को हम साफ कपड़े पे फैला देंगे। वाइट हो ये ज़रूरी नहीं है, बस कपड़ा साफ रहना चाहिए। और एक परत इसका फैला देंगे और फैला करके जो दूसरे साइड का कपड़ा रहेगा ना, उसके इस तरह से, जिस तरह से मैं दिखा रही हूँ, टैप करते हुए हम पानी सुखाने की कोशिश करेंगे। और एक बार ऐसे आप सुखा लीजिए, फिर आप इसको दस मिनट के लिए सूखने के लिए छोड़ दीजिए फ़ैन में। दस मिनट हो गए हैं और मूंग दाल भी मेरा सूख गया है। उसको एक पैन में गरम करके पैन को और उसमें मूंग दाल को डाल करके भूनेंगे। स्लो आंच पर ही भूनिएगा, ज़्यादा तेज़ मत आंच रखिएगा। स्लो टू मीडियम आप आंच रख सकते हैं। और इस तरह से लगातार चलाते हुए उसको भूनना है। ये देखिए इस तरह से कलर आ जाए थोड़ा हल्का रेडिश पे, बस इतना तक ही भूनना है। अब इसको मैं एक प्लेट में निकाल लूँगी और इसको हम ठंडा करने के लिए रख देंगे। और हमें मूंग को भूनने में चार से पाँच मिनट लगा है। अब उसी पैन में हम दो चम्मच देसी घी लेंगे और इसमें हम ड्राई फ्रूट्स को तलेंगे। ड्राई फ्रूट्स आप अपने पसंद के और अमाउंट भी आप अपने हिसाब से ले लीजिए, जितना भी ज़्यादा लीजिए चलेगा। मैंने ये काजू, बादाम और पिस्ता को लिया है। आप दूसरे भी ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं, जैसे किशमिश ले सकते हैं, अखरोट ले सकते हैं, जो भी आपको अवेलेबल हो वो आप ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं। और इसको भी एक से दो मिनट तक ही तलना है। आ, ये देखिए मेरा ड्राई फ्रूट्स हो गया है। अब मैं इसको निकाल लूँगी। अब हमारा मूंग दाल भी ठंडा हो गया होगा, तो अब उसका हम एक मिक्सी के जार में लेकर के बारीक पाउडर बनाएंगे। ज़्यादा बारीक तो नहीं हो पाएगा मिक्सी के जार में, लेकिन हाँ दरदरा, हल्का दरदरा रहे। मैं उसका टेक्सचर आपको दिखाऊंगी कि कैसा हमें पीस करके रेडी करना है। हाँ, अब हमारा पीस करके रेडी हो गया है। मैं आपको पास से भी दिखाऊंगी कि कैसा पिसा है। एक बार में ना पीसे तो आप एक दो बार और चला लीजिएगा। ये देखिए, ये मैं पास से आपको दिखा रही हूँ और अभी मैं हाथ में लेके दिखाऊंगी। एकदम हल्का सा खुरदुरापन है, बस हमें ऐसा ही चाहिए। चलिए अब हम लोग उसी पैन में जिसमें हम लोगों ने ड्राई फ्रूट भुना था ना, उसी में हम एक चम्मच जो बचे हुए घी हैं उसी में एक चम्मच हम सूजी लेंगे और एक चम्मच बेसन लेंगे। सूजी और बेसन से टेक्सचर बहुत अच्छा हो जाता है हलवे का। आप ये ट्रिक्स ज़रूर आजमाइएगा कि थोड़ा सा सूजी और थोड़ा सा बेसन ज़रूर ऐड कीजिएगा और इसको हम भूनेंगे। इसको एक से दो मिनट तक भूनेंगे। ये ये कच्चा है ना, इसलिए हम इसको थोड़ा सा भून लेंगे जिससे इसके कच्चापन निकल जाए और पहले इसीलिए डाला है। और स्लो आंच पर ही भूनिएगा, तेज़ मत कीजिएगा। ये देखिए हल्का गुलाबी होने लगा है। अब जो हम लोगों ने मूंग का पीस के रखा है ना, वो इसमें ऐड कर देंगे और दोनों को हम भूनेंगे अच्छी तरह से मिक्स करके घी में। अगर आपको घी कम लगे तो आप एक दो चम्मच डाल सकते हैं, जैसे कि मैंने अभी डाला है इसमें। तो ऐसे ही आप घी थोड़ा सा डाल दीजिए। दो चम्मच मैंने फिर से वापस से घी डाला है। ये पूरा हलवा बनने में एक कप मैंने लिया था ना मूंग दाल, तो एक कप घी भी लग जाएगा। अब हम लोग इसमें थोड़ा सा, मतलब थोड़ा सा चार पाँच चम्मच के करीब पानी इसमें डालेंगे। पानी डालने से क्या होता है ना कि मूंग का हलवा बहुत दानेदार बनता है। तो या तो आप पानी का छींटा दीजिए या फिर इस तरह से आप इसी वक्त पानी ऐड कर दीजिए, लेकिन ज़्यादा नहीं, तीन चार चम्मच से ज़्यादा पानी मत ऐड कीजिएगा। और इस तरह से लगातार चलाते रहिएगा और स्लो आंच पे चलाते रहिएगा। अब ये मैं चलाते चलाते काफ़ी अच्छा हो गया है। अब मैं इसमें दूध ऐड करूँगी। तो दूध मैंने इस कप से नाप करके डेढ़ कप दूध लिया है। मतलब कि अगर आपका हलवा एक कप है ना, तो वैसा तीन बार तीन कप तक हम ये लेंगे, दूध लेंगे। ये कप जो है मेरा बड़ा था, इसलिए मैंने इसे डेढ़ कप दूध लिया है। इसी तरह से दूध को भी जो हलवा है उसमें हम मिक्स करेंगे। ये देखिए एकदम स्मूथ हो जाना चाहिए, लगातार चलाते रहिएगा, मैं बार-बार कह रही हूँ। अब हम इसमें चीनी ऐड कर रहे हैं। जितना हमारा मूंग का दाल था ना, उतना ही हमें चीनी लेना है। ये देखिए मैंने थोड़ा सा घी और वापस से ऐड किया। इस तरह से हम थोड़ा-थोड़ा करके घी ऐड करते रहेंगे। अब अच्छी तरह से शक्कर को भी हम इस हलवे में मिक्स कर देंगे। अब देखिए इसका धीरे-धीरे शक्कर भी पिघल जाएगा और आपको दिखेगा कि कलर कैसे चेंज हो रहा है। ये मैंने थोड़ा सा केसर वाला दूध रखा हुआ था, केसर उसमें भिगो के रखा था, तो वो दूध मैंने इसमें ऐड कर दिया है। अब देखिएगा हलवे का कलर धीरे-धीरे कैसे चेंज होगा। अब आप आंच को फास्ट कर दीजिएगा और इसको अच्छी तरह से सुखाते हुए भूनिएगा। अगर आपको हमारा चैनल हमारी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और पास के बेल आइकन पर प्रेस कर दीजिए, जिससे न्यू नोटिफिकेशन मेरे चैनल से रिलेटेड आपको मिलती रहे। ये पूरा सुखाने में मुझे दस मिनट लगेंगे। और अब हम लोग इसमें थोड़ा इलायची, कुटी हुई इलायची मैंने डाल दी है, इलायची पाउडर। अगर आप इलायची पाउडर ना हो तो कुटी हुई इलायची भी डाल सकते हैं।
और इसको इसी तरह लगातार चलाते रहिएगा, चलाना बंद मत कीजिएगा। ये धीरे धीरे अपने आप सूखने लगेगा पानी। और ये टेक्सचर देखिए और कलर देखिए कैसे चेंज हो रहा है हलवे का। पहले ऑफ वाइट था, अब हल्के पीले पे आ गया है देखिए। और बची खुची जो घी है वो भी मैं इसमें ऐड कर दे रही हूँ। इसमें एक कप जितना आप मूंग दाल लेते हैं ना उतना घी लग ही जाता है हलवा बनाने में। जितना मूंग दाल रहेगा उतना घी लगेगा। अब मैं इसमें ड्राई फ्रूट्स ऐड करूँगी। ड्राई फ्रूट्स को मैंने, जो मैंने तला था ना उसको बारीक चॉप कर लिया है और वो ड्राई फ्रूट आप खड़ा भी डाल सकते हैं, साबुत भी डाल सकते हैं, पर मैं कट करके डाल रही हूँ। और फिर ये देखिए मेरा हलवा अभी करीब करीब हो गया है, कैसे ये खुद ही तला छोड़ रहा है। बस ऐसा ही हलवा हमें बना करके रेडी करना है। देखिए खुद ही खुद ही अपने आप ही छोड़ रहा है और देखिए साइड से घी भी छोड़ रहा है, आपको दिख रहा होगा। बस हाँ, ऐसा ही हलवा हमें बना करके रेडी करना था। आ, हो गया है हलवा। अब हम लोग इसको ठंडा करने के लिए गैस बंद करके छोड़ देंगे और चलते हैं अब हम लोग सर्विंग करके देखते हैं। हलवा रेडी है और मैं इसको प्लेट में लगा रही हूँ। देखिए दिखने में एकदम गरम गरम हलवा कितना सुंदर दिख रहा है। इस पे मैं थोड़े से ड्राई फ्रूट्स भी डालूंगी, मतलब पिस्ता को मैंने कट करके रखा था ना, वही पिस्ता मैं इसके ऊपर डाल दूंगी। दे, देखिए कितना सुंदर लग रहा है येलो कलर का हलवा, रेड और येलो कलर का हलवा और साथ में पिस्ता ग्रीन कलर का। बहुत स्वादिष्ट होता है ये, दिखने में ही सिर्फ सुंदर नहीं लग रहा है, खाने में और भी स्वादिष्ट होता है। ये मैं आपको पास से दिखा रही हूँ, आप देखिए इसका टेक्सचर देखिए और देखिए बनने के बाद ये कैसे घी छोड़ रहा है। तो बस ऐसा ही हलवा हमें बनाना था और बन करके रेडी भी हुआ है। आप भी अपने घर पे बनाइए, बहुत स्वादिष्ट होता है। शादियों में का वेट नहीं करना पड़ेगा, घर पे ही आप एक जश्न मना लेंगे। बस यहीं पे ये वीडियो मैं ख़त्म कर रही हूँ। और हलवे के साथ आप लोगों को छोड़े जा रही हूँ। वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.